नमस्कार, देखिए इस वीडियो में मैं आपको कॉलम और स्ट्रट्स से रिलेटेड 32 एमसीक्यूज़ कराऊंगा और सोम के बाकी टॉपिक के एमसीक्यू देखने के लिए आप स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल नाम की प्लेलिस्ट को देख सकते हैं। First question, Euler's crippling load for a column of length with one end fixed and the other one hinged is. अब देखिए यूलर्स ने एक फार्मूला दिया है क्रिपलिंग लोड का कॉलम के लिए, और यहाँ पर तो एक स्पेशल केस पूछा हुआ है आपसे, one end fixed and other hinged. पर सबसे पहले फार्मूला क्या होता है वो देख लेते हैं। देखिए फार्मूला होता है पी ई बराबर pi square E I upon L effective to the square. और जनरली चार केस होते हैं हमारे पास यहाँ पर जो हम पढ़ते हैं, जिनमें से एक केस यहाँ पर आपको दे भी रखा है, जो मैंने आपको यहाँ दिखा भी रखा है राइट साइड में। हर एक केस में एल इफेक्टिव जो है वो चेंज हो जाती है। एल इफेक्टिव क्या होती है? इफेक्टिव लेंथ होती है किसी कॉलम की। और इफेक्टिव लेंथ क्या होती है? कॉलम जब बकल कर जाता है तो उसके बाद, यानी बकल करने के बाद जो इन्फ्लेक्शन पॉइंट होते हैं उनके बीच की डिस्टेंस। ठीक है, जैसे इस पर्टिकुलर केस में आप देखेंगे तो एक एंड इसका, ये कौन सा केस था, एक एंड फिक्स्ड था और दूसरा हिंज था। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये वाला एंड हिंज है या पिन भी बोलते हैं इसे, और दूसरा एंड फिक्स था। तो बकल करने के बाद जब इस पर लोड अप्लाई हुआ तो इसके जो इन्फ्लेक्शन पॉइंट थे, ऊपर वाला तो वहीं पर रहा, लेकिन नीचे वाला पॉइंट थोड़ा सा ऊपर खिसक गया, यहाँ पर आ गया। तो अब जो ये वाली डिस्टेंस है यहाँ से लेकर यहाँ तक, ये इफेक्टिव लेंथ हो जाती है। तो इसीलिए इस पर्टिकुलर केस में जो इफेक्टिव लेंथ है वो एल बाई रूट टू होती है, जिसको हम zero point seven zero seven L भी लिख सकते हैं। तो आप देख सकते हैं टोटल लेंथ का सेवेंटी परसेंट हो जाता है, ये कम हो जाता है उतना। ठीक है, यहीं पर अगर मैं आपको एक छोटा सा केस और बताऊं, उसको समझने में आसानी होगी। जब एक एंड फिक्स्ड होता है और दूसरा एंड फ्री होता है तो बकल करने के बाद कुछ ऐसा कॉलम बन जाता है, और इसमें एक इन्फ्लेक्शन पॉइंट तो ऊपर ये रहता है और दूसरा इसका इमेजिनरी पॉइंट यहाँ नीचे आ जाता है। तो अब इस पर्टिकुलर केस में जो इफेक्टिव लेंथ है वो एक्चुअल लेंथ के डबल हो जाती है। तो इसीलिए इस पर्टिकुलर केस में जो मैंने अभी बनाया यहाँ पर, इसमें इफेक्टिव लेंथ टू एल हो जाती है। तो इसी तरह से बाकी दो केस और भी हैं, आगे सारे केसेस मैंने डाल रखे हैं अलग अलग क्वेश्चन में। तो सभी केसेस में एल इफेक्टिव चेंज होती है एक्चुअल के हिसाब से, और उसको हम यहाँ पर रखते हैं इस फार्मूला में, और फिर हम इसको निकालते हैं। यूलर्स का ये फार्मूला है, यहाँ से क्रिपलिंग लोड निकाला जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर आपसे जो केस पूछा हुआ है वो उसका डायग्राम राइट साइड में बना हुआ है। इफेक्टिव लेंथ मैंने आपको बता दी है, एल बाई रूट टू होती है। तो एल इफेक्टिव की जगह एल बाई रूट टू रखेंगे, स्क्वायर करेंगे, उसका स्क्वायर टू हो जाएगा, टू सबसे ऊपर चला जाएगा, सॉल्व आप कर सकते हैं। तो ये इसका फॉर्मूला बन जाएगा। इसी तरह से बाकी तीन केसेस में भी अलग अलग फार्मूला बनते हैं, जिनमें से कुछ आपको आगे देखने को मिलेंगे।
The equivalent length of a column of length L having both ends fixed is given by. अब जब दोनों एंड फिक्स्ड होते हैं तो कुछ इस तरह से कॉलम बनता है और जो इफेक्टिव लेंथ है वो आधी हो जाती है। आप देख सकते हैं बकल करने के बाद जो इन्फ्लेक्शन पॉइंट है वो यहाँ और यहाँ आ जाते हैं लगभग। राइट साइड में आप देख सकते हैं सारी डायमेंशन लिखी हुई है। तो मान लीजिए ये लेंथ एल है तो इसका एक चौथाई हिस्सा ऊपर छूट जाता है और एक चौथाई नीचे छूट जाता है, तो बचा क्या आधा, इसलिए इफेक्टिव लेंथ यहाँ पर एल बाई टू हो जाती है। तो एल बाई टू यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। The allowable stress in a long column can be increased by increasing the allowable stress, यानी जितनी स्ट्रेस उसको हम अलाउ कर सकते हैं उस पर उसके फेल होने से पहले, तो वो कब बढ़ सकती है, जब हम इन चारों में से क्या बढ़ाएँ। तो slenderness ratio, length of the column, radius of gyration या एसेंट्रिसिटी। ए, बी और डी ये तीनों नेगेटिव पॉइंट है, इनके बढ़ाने से स्ट्रेंथ नहीं बढ़ेगी कॉलम की, रेडियस ऑफ जायरेशन बढ़ाने से बढ़ेगी, क्योंकि रेडियस ऑफ जायरेशन बढ़ाने से सिलेंडरनेस रेशियो कम होता है और जब वो कम होता है तो शॉर्ट कॉलम वाली कैटेगरी आती है जिसकी जो स्ट्रेंथ है वो ज़्यादा होती है, जिसमें हम ज़्यादा स्ट्रेस अलाउ कर सकते हैं। तो ऑप्शन सी यहाँ पर सही होगा। Bulking load for an axially loaded column with both ends fixed is given by. दोनों एंड जब फिक्स होते हैं तो लेंथ एल बाई टू हो जाती है, मैंने अभी आपको बताया था। तो एल इफेक्टिव की जगह एल बाई टू रखना है, उसका स्क्वायर करना है। आप ये सारी चीज़ें दिमाग में ही कर सकते हैं, पर समझाने के लिए मैंने जानबूझकर यहाँ पर रखे होते हैं ये पिक्चर्स, वरना इतने टफ नहीं होते हैं ये सवाल। देखिए फॉर्मूला वही आ जाता है फिर से यूलर्स का, pi square E I upon L effective to the square. इस पर्टिकुलर केस में एल बाई टू होगा, अभी मैंने आपको समझाया था, तो एल बाई टू रखेंगे, टू का स्क्वायर फोर ऊपर चला जाएगा, तो ये बन जाएगा four pi square E I upon L square, option C. If A is the area of cross section and I is the moment of inertia of a given plane section, then radius of gyration is given by. देखिए आप जानते हैं ये आर बराबर होता है रूट आई अपॉन ए, और आता कहाँ से है ये, हम हमारे पास फॉर्मूला होता है आई बराबर A R square, area moment of inertia बोलते हैं इसको, वहाँ से इसको निकाला जाता है कुछ इस तरह से। इसको एक्सिस मानकर यहाँ पर कोई पर्टिकुलर एरिया है जो आर डिस्टेंस पे है, तो इस एरिया का इस एक्सिस के अबाउट जो आर डिस्टेंस पे है जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है वो ए आर स्क्वायर हो जाता है। इस इक्वेशन से आप आर को निकालेंगे तो क्या बन जाएगी, रूट आई अपॉन ए, तो ऑप्शन बी यहाँ पर सही हो जाएगा। Ratio of length of column to the minimum radius of gyration of cross sectional area of the column is known as. तो जब हम रेडियस ऑफ जायरेशन पढ़ लेते हैं तो उसके बाद निकल के आता है स्लेंडरनेस रेशियो, जो कि होता है L effective over R minimum, यानी effective length over minimum radius of gyration. तो ऑप्शन ए यहाँ पर सही होगा, उसी की डेफिनेशन लिखी हुई है। The effective slenderness ratio of cantilever column is. अब देखिए यहाँ पर थोड़ा सा क्वेश्चन को घुमा दिया गया है। स्लेंडरनेस रेशियो पूछा हुआ है कैंटिलीवर कॉलम का। कैंटिलीवर हम जानते हैं वो स्ट्रक्चर होता है जिसमें एक एंड फिक्स्ड होता है और दूसरा एंड फ्री होता है। जब कॉलम की बात हो रही है तो जाहिर सी बात है एक एंड फिक्स्ड होगा इस तरह से, दूसरा एंड फ्री होगा। तो कहीं ना कहीं ये एक ऐसा कॉलम आ गया जिसका एक एंड फिक्स्ड दूसरा फ्री है। तो इस पर्टिकुलर केस में जो इफेक्टिव लेंथ है वो टू एल हो जाती है अगर इसकी एक्चुअल लेंथ एल है। ये मैंने शुरू में बताया था आपको। तो स्लेंडरनेस रेशियो अभी डेफिनेशन पढ़ी थी, L effective over R minimum. तो एल इफेक्टिव जो है उसकी जगह तो हम टू एल लिख लेंगे इफेक्टिव लेंथ, और आर मिनिमम की जगह आर ही लिख लेंगे, ठीक है। तो टू एल ओवर आर इसमें सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन डी में आपको दिख जाएगा। ये इसका एक्सप्लेनेशन भी देख सकते हैं, ठीक है, जो मैंने आपको अभी बताया। A 40 centimeter dia circular timber column is 4 meter long. The slenderness ratio of the column is. अब देखिए स्लेंडरनेस रेशियो निकालेंगे तो उसी तरह से L effective over R minimum से, पर वो डेटा डायरेक्ट नहीं दे रखा है, इनडायरेक्ट आपको दे रखा है। जो लेंथ है वो तो दे रखी है 4 मीटर, पर जो एल इफेक्टिव है, सॉरी एल इफेक्टिव तो दे रखी है 4 मीटर, पर जो आर मिनिमम है रेडियस ऑफ जायरेशन वो निकालनी पड़ेगी, उसके लिए हमें डाया दे रखा है। सर्कल का केस है तो अब इसको समझिए कैसे करेंगे। सबसे पहले तो जो लेंथ फोर फोर्टी मीटर दे रखी है उसको 400 सेंटीमीटर लिख लेंगे, सॉरी 4 मीटर थी जो वो 400 सेंटीमीटर हो जाएगी, और डाया सेंटीमीटर में ही है तो एक जैसे यूनिट हो जाएंगी। अब स्लेंडरनेस रेशियो निकालने से पहले हमें आर की ज़रूरत पड़ेगी, और आर निकलता है रूट आई अपॉन ए से। अब हमें सर्कुलर में पता है आई होता है pi by sixty four D to the power four और ए होता है pi by four D square यानी एरिया, ठीक है। ये सारी चीज़ें पहले कवर हो चुकी हैं, बेंडिंग स्ट्रेस में देख लीजिए, टॉर्जन में देख लीजिए, सारी वीडियोस आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी, आप प्लेलिस्ट को विजिट कर सकते हैं। और अब यहाँ पर आप देख सकते हैं जो आर है वो सॉल्व करके डी बाई फोर आ रहा है, यहाँ पर देख सकते हैं इसको सबको पूरे को सॉल्व करके, और डी की जगह 40 रख देंगे तो 10 सेंटीमीटर आ जाएगा। तो ये चीज़ भी आपको ध्यान रखनी है। आगे मैंने एक आध सवाल और ऐड किए हैं जहाँ पर आपको ये पता होना चाहिए कि सर्कल के केस में जो आर होता है वो कितना आना, कितना आता है, ठीक है। हर बार आप निकालेंगे नहीं इस चीज़ को, क्योंकि अगर आपको याद है तो क्वेश्चन जल्दी सॉल्व हो जाएगा। तो आर यहाँ पर निकल के आ जाएगा फोर्टी बाई फोर यानी टेन, फिर एल इफेक्टिव ओवर आर हो जाएगा फोर हंड्रेड ओवर टेन, निकल के आ जाएगा फोर्टी। तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा फोर्टी।
A column with highest equivalent length has. अब इक्विवेलेंट लेंथ सबसे ज़्यादा किस में होती है? जो चार केस हम जनरली पढ़ते हैं वो यहाँ पर लिखे हुए हैं और उनमें से हम जानते हैं जब एक एंड फिक्स्ड होता है और दूसरा फ्री होता है तब ये सबसे ज़्यादा होती है। तो ऑप्शन सी यहाँ पर बिल्कुल सही होगा। यही वो केस है जो मैंने आपको समझाया था, तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा। Refers Rankine's empirical correlation for bulking load, buckling load of an intermediate column, the value of constant and will be least for a column made of. देखिए रैंकिन का जब हम फॉर्मूला पढ़ते हैं वन अपॉन पी आर बराबर one upon P C plus one upon P E वाला, तो वो तो उसका मेन फार्मूला होता ही है, पर उसको जब हम फर्दर सॉल्व करते हैं आगे और आगे ड्राइव करते हैं तो उसमें हम एक रैंकिन कांस्टेंट निकालते हैं। टॉप में जो आपको इक्वेशन दिख रही है वो तब निकलती है जब हम रैंकिन की, रैंकिन के फॉर्मूले को आगे सॉल्व करते हैं। ठीक है, डेरिवेशन नहीं दिखा रखा है मैंने आपको, सीधा लास्ट का फॉर्मूला दिखा रखा है। तो उस, इस फॉर्मूले में जहाँ पर ए है वहाँ पर actually tau C upon pi square E आता है, उसी को हम रैंकिन कांस्टेंट बोलते हैं और इसकी वैल्यू अलग-अलग मटेरियल के लिए अलग-अलग होती है। तो जनरली हमें एक टेबल मिलती है जिसमें हमें टाउ सी और ए की वैल्यू प्रोवाइड की जाती है। ठीक है, तो इसमें हमें ए का पूछा हुआ है और ये बोला गया है कि लीस्ट किसका होता है, और ये चारों चीज़ें आपको ऑप्शन में दिख रही होंगी। तो हम देख सकते हैं सबसे कम यहाँ पर रॉट आयरन का है वन ओवर नाइन थाउजेंड, सबसे कम यही होगा, और सबसे ज़्यादा टिम्बर का है। तो लीस्ट वाला हो गया ये और सबसे ज़्यादा हो गया टिम्बर का। ठीक है, यहाँ पर आपसे लीस्ट पूछा है तो रॉट आयरन हो जाएगा, कभी अगर सबसे ज़्यादा पूछे तो टिम्बर का हो जाएगा। क्या चीज़? Rankine constant. When both ends of a column are fixed, the crippling load is F. If one end of column is made free, the value of crippling load will be changed to. अब देखिए इस सवाल को समझने के लिए आपको एक तो ये मालूम होना चाहिए कि इफेक्टिव लेंथ किस तरह से वेरी करती है इन दोनों केसेस में, और दूसरी चीज़ यूलर्स का फॉर्मूला पता होना चाहिए। सॉल्यूशन पे आ जाते हैं। देखिए दो केस जो दे रखे हैं उनमें से पहला है कि जब दोनों एंड फिक्स्ड हैं, तो उसमें मैंने आपको बताया था इफेक्टिव लेंथ होती है एल बाई टू। और फिर क्या कहा जा रहा है कि एक एंड को फ्री कर दिया जा रहा है, तो एक को तो फिक्स ही रखा जाएगा, दूसरे को फ्री कर दिया है, तो उस केस में इफेक्टिव लेंथ टू एल हो जाती है। ठीक है, दूसरी चीज़ फार्मूला जो है वो लिखा हुआ है जो हमने अभी तक डिस्कस किया है। इसी फार्मूले के आधार पे हम ये कह सकते हैं कि जो क्रिपलिंग लोड है वो एल इफेक्टिव के स्क्वायर के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, पाई स्क्वायर ई और आई को कांस्टेंट मानकर। ठीक है, अब अगर हम पहले और दूसरे केस में लोड का रेशियो देखें क्रिपलिंग लोड का, तो पलट जाएँगी चीज़ें। यानी अगर हम पी ई वन इस वाले केस को माने, पहले वाले को बोथ एंड फिक्स्ड को, और पी ई टू आ, दूसरे वाले को माने वन फिक्स्ड वन फ्री, तो सामने जो आएंगी चीज़ें वो ऑपोजिट में आएंगी, क्योंकि एल तो इनके ऑपोजिट में था। तो पी ई वन के सामने कौन सा आ जाएगा, टू एल का स्क्वायर। ठीक है, मैं समझता हूँ आप ये चीज़ समझ रहे होंगे, उल्टा हो जाएगा यहाँ पर। और फिर पी ई टू के सामने एल बाई टू का होल स्क्वायर आ जाएगा। स्क्वायर क्यों आ रहा है, क्योंकि एल इफेक्टिव का स्क्वायर होता है। इसको हम आगे जब सॉल्व करेंगे तो एल स्क्वायर कैंसिल होगा, निकल के आएगा सोलह। यानी हम कह सकते हैं कि इन दोनों केसेस में जो लोड का रेशियो है वो सिक्सटीन टाइम्स है, पहले का दूसरे से रेशियो सिक्सटीन आ रहा है। हमें पहले का एफ दे रखा है क्वेश्चन में, सेकंड का पूछ रखा है, तो पी ई वन की जगह हम एफ रख देंगे और पी ई टू निकाल लेंगे, तो ये एफ अपॉन सिक्सटीन निकल के आ जाएगा जब हम सॉल्व करेंगे आगे। ठीक है, तो ऑप्शन सी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। बाकी ऑप्शन इनके सारे ऐसे रखे होते हैं कि अगर आपने थोड़ा भी गलती कर दी तो कोई दूसरा ऑप्शन आपको ज़रूर दिख जाएगा वहाँ पे। ठीक है, तो इसलिए ध्यान से करना है। A column has effective length L when its both ends are fixed, what will be the new effective length if one end becomes hinged? ठीक है, देखिए ये सवाल सारे इफेक्टिव लेंथ से ही रिलेटेड है। इस सवाल को समझिए आप, क्या बोला जा रहा है यहाँ पर कि इफेक्टिव लेंथ एल थी जब उसके दोनों एंड फिक्स्ड थे। पहली लाइन को देखिए, इफेक्टिव लेंथ एल थी जब दोनों एंड फिक्स्ड थे। दोनों एंड फिक्स्ड होने पर क्या होता है, इफेक्टिव लेंथ आधी होती है, हम ये बात पहले से जानते हैं। तो इस पर्टिकुलर केस में हम ये कह सकते हैं कि जो एक्चुअल लेंथ है वो टू एल रही होगी, तभी जाके तो उसकी इफेक्टिव लेंथ एल हुई होगी, क्योंकि बोथ एंड फिक्स्ड वाला केस है। अब बोल रहा है कि नई इफेक्टिव लेंथ क्या होनी चाहिए अगर एक एंड को हिंज्ड कर दिया जाए। टू एल को एक्चुअल लेंथ मानकर वन एंड हिंज्ड और वन एंड फिक्स्ड वाला फॉर्मूला लगा के इफेक्टिव लेंथ बतानी है। वन एंड फिक्स्ड और वन एंड हिंज्ड वाले में जो फॉर्मूला होता है वो L by two, L by root two होता है इफेक्टिव लेंथ का। ठीक है, ध्यान से सुनिएगा, यहाँ पर एल बाई रूट टू होता है, अभी तक पढ़ते आए हम, एल उसमें एक्चुअल लेंथ होती है, पर ये एक्चुअल लेंथ की जगह इस टाइम हम टू एल रखेंगे। टू एल क्यों रखेंगे, क्योंकि पहली लाइन ये यही चीज़ बयां कर रही है हमें। तो एल की जगह टू एल रखेंगे जो कि एक्चुअल लेंथ हो चुकी है इस केस में, और फिर इसको सॉल्व करेंगे तो ये रूट टू एल निकल के आ जाएगा, जो कि आपको ऑप्शन सी में दिख जाएगा। ठीक है, यानी इस केस में एक्चुअल लेंथ एल नहीं है, वो इफेक्टिव लेंथ ही एल, उसी के आधार पे हमने ये डिसाइड किया कि एक्चुअल लेंथ टू एल होनी चाहिए क्योंकि दोनों एंड फिक्स्ड थे। A column of length L with both ends fixed may be considered, considered as equivalent to a column of length dash with both ends hinged. फिर से उसी तरह का क्वेश्चन आ गया है। अब देखिए यहाँ पर क्या बोला जा रहा है कि पहला केस है जब इसके दोनों एंड फिक्स्ड हैं, और इसकी लेंथ जो है एक्चुअल लेंथ वो एल है। ये कब इक्विवेलेंट होगा किस वाले के, जब दोनों एंड हिंज्ड हो जाएंगे तो उसकी लेंथ कितनी होनी चाहिए। बोथ एंड फिक्स्ड होने पर लेंथ है एल, बोथ एंड हिंज्ड होने पर क्या लेंथ रखी जानी चाहिए ताकि ये दोनों कॉलम इक्विवेलेंट हो जाए। इक्विवेलेंट होने से मतलब है कि इनकी इफेक्टिव लेंथ एक जैसी हो जाए, ठीक है। पहले केस को देखते हैं। जब पहले केस में लेंथ एल है, यहाँ पर मैं एक्चुअल लेंथ लिख रहा हूँ, यहाँ इफेक्टिव लेंथ लिख रहा हूँ। पहले केस में एल अगर एक्चुअल लेंथ है तो इसकी इफेक्टिव लेंथ क्या होनी चाहिए, बोथ एंड फिक्स्ड होने पर होती है L by two. All right, अब हमें इन दोनों कॉलम को या इन दोनों केसेस को इक्विवेलेंट करना है, तो उसके लिए इनकी इफेक्टिव लेंथ एक जैसी होनी चाहिए, एक्चुअल भले ही ना हो। तो अब हमें ये क्लियर हो गया कि बोथ एंड हिंज्ड वाला जो केस है उसमें इफेक्टिव लेंथ हमें एल बाई टू चाहिए। अब हमें सिर्फ ये देखना है कि एक्चुअल लेंथ क्या होनी चाहिए कि effective length L by two हो। बोथ एंड हिंज्ड वाले केस में दोनों चीज़ें एक जैसी होती हैं। जब दोनों एंड हिंज्ड हों या दोनों एंड पिंड हों तो वहाँ पे एक्चुअल लेंथ और इफेक्टिव लेंथ बराबर होती है, यानी यहाँ पर भी एल बाई टू आ जाना चाहिए। तो इस यहाँ पर आ जाएगा L by two, option B, ठीक है। यानी अगर शॉर्ट में कहें तो एल लेंथ वाला कॉलम जो दोनों एंड फिक्स्ड हैं जिसके, वो इक्विवेलेंट होगा एल बाई टू लेंथ वाला कॉलम जिसके दोनों एंड हिंज्ड हैं, ठीक है। तो ऑप्शन बी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। According to Euler's column theory, the crippling load for a column of length L fixed at both ends dash the crippling load for a similar column hinged at both ends. Similar column है तो ई आई वगैरह इनका सेम रहेगा, सिर्फ क्या चीज़ बदलेगी, एल इफेक्टिव बदलेगा। अब देखिए इस सवाल को बिना एक्सप्लेनेशन के हम यहीं पर करेंगे ताकि आपको आदत पड़े उस, उसी तरह से। क्या बोला जा रहा है कि पहले फिक्स्ड है दोनों एंड्स पे, तो जब दोनों एंड पे फिक्स्ड होता है तो हम जानते हैं कि फोर हो जाता है, वो एल बाई टू होता है, उसका स्क्वायर फोर बन जाता है। तो ये, जब ये वाला केस है तो इसमें फोर आ जाता है, बाकी तो पाई स्क्वायर ई आई वगैरह सेम रहता है और एल स्क्वायर, ठीक है। और सेकंड केस बोला जा रहा है जब दोनों एंड हिंज्ड हों। अब दोनों एंड हिंज्ड में क्या होता है कि नीचे सिर्फ एल ही रहता है, एल इफेक्टिव और एल बराबर होते हैं, ठीक है, तो उसमें कोई नंबर नहीं आता, normal pi square E I upon L square बन जाता है। तो हम क्लियरली देख सकते हैं कि ये पहला केस दूसरे केस के चार गुना है, तो यहाँ पर चार आ जाना चाहिए, ठीक है। जिस सीक्वेंस में ये लिखे हुए हैं उसमें चार आ जाना चाहिए, उल्टा लिखा होता तो वन बाई फोर आता, तो यहाँ पर फोर टाइम्स हो जाएगा। ऑप्शन बी बिल्कुल सही हो जाएगा। Slenderness ratio of five metre long column hinged at both ends having a circular cross section with dia sixteen centimetre is. Column की लेंथ आपको दे रखी है, हिंज्ड भी दे रखा है कि बोथ एंड पे है, यानी इफेक्टिव लेंथ वही होगी जो इसकी लेंथ दे रखी है, और क्रॉस सेक्शन का डाया दे रखा है।
एक सेकेंड, अब देखिए ये सवाल जो मैंने आपको कराया था, आ, <clears throat> जिसमें सिलेंडरनेस रेशियो पूछ रखा था, एल इफेक्टिव में तो इसमें 5 ही आ, आ जाएगा, सेंटीमीटर में बदलना है तो 500 कर दीजिए। और वहाँ पर मैंने बोला था आपको कि जब सर्कुलर का केस होगा तो जो रेडियस ऑफ जायरेशन होगी वो डी बाई फोर निकल के आती है, जो मैंने आपको सॉल्व करवाया था रूट आई अपॉन ए करके। तो डी बाई फोर यहाँ पर क्या हो जाएगा, 4। अब 4 से जब हम इसको डिवाइड करेंगे तो 125 आ जाएगा, ठीक है। तो डायरेक्ट सॉल्व किया जा सकता है इसे। The equivalent length of a column of length L having one end fixed at the other end hinged. काफ़ी सिंपल क्वेश्चन हो गया अब ये, ठीक है। अब आप बता सकते हैं कि ये क्या होगा, L by root two. Identify the one where the centroid of section lies outside section. Angle, symmetrical I, T या अनसिमेट्रिकल आई। देखिए यहाँ पर बोला जा रहा है कि कौन सा सेक्शन ऐसा है जिसमें जो सेंट्रॉइड है वो सेक्शन से बाहर लाई करेगा। तो एंगल सेक्शन इसका सही आंसर है। आई सेक्शन तो हो नहीं सकता क्योंकि आई सेक्शन में तो सिमेट्रिकल आई में तो बिल्कुल सेंटर पे ही होता है, वेब के सेंटर पे। अगर आई सेक्शन अनसिमेट्रिकल भी हो जाए तब भी वो ऊपर नीचे चला जाता है, ये देख सकते हैं आप यहाँ पर। <clears throat> सिमेट्रिकल में तो बिल्कुल सेंटर में होता है, पर अगर ये अनसिमेट्रिकल भी हो जाए, ऊपर से इसको थोड़ा बढ़ा भी दें हम, तो ये पॉइंट जो है थोड़ा ऊपर खिसक जाएगा बस, और कुछ नहीं होगा, लेकिन रहेगा उसके अंदर ही। टी सेक्शन भी इसी का एक पार्ट है। टी में क्या होता है, अगर ये टी सेक्शन इस तरह से है तो बीच में नहीं होगा, थोड़ा ऊपर ऊपर चला जाएगा ये, ठीक है, इस तरह से, लेकिन रहेगा सेक्शन में ही। कुल मिलाकर एंगल सेक्शन जो कि एल सेक्शन होता है उसमें क्या होता है, सेंटर ऑफ ग्रेविटी पॉइंट बाहर हो जाता है, ठीक है, वो उसमें सेक्शन में आ भी नहीं सकता। ये तो सब कॉमन सेंस वाली बातें हैं वैसे भी। तो ऑप्शन ए यहाँ पर सही होगा। For a circular column dia D subjected to a compressive load W at an eccentricity E, the diameter of core is. देखिए दो केसेस पढ़ते हैं हम यहाँ पर जनरली, पहला पढ़ते हैं रेक्टेंगल का, दूसरा पढ़ते हैं सर्कल का। तो इसेंट्रिसिटी की एक लिमिट दी जाती है हमें कि जिसके अंतर्गत ही इसेंट्रिक लोड लगना चाहिए। जैसे सर्कल है तो इसमें सेंटर लोड अगर नहीं है, इसेंट्रिक लग रहा है, थोड़ा इधर उधर लगेगा कहीं, तो उसकी क्या रेंज होनी चाहिए, ऐसा थोड़ी कि बिल्कुल कॉर्नर पे लगा लोगे, तो उसकी जो लिमिट है वो वो दी जाती है हमें, और जिस रेंज में वो बनता है उसमें हम कर्ण बोलते हैं उसको, कि इस कर्ण के अंदर वो लोड लगना चाहिए, सेंट्रिक लोड। तो सर्कल के केस में ये हो जाता है, एक सेकेंड इसका डायग्राम है आगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं सर्कल के केस में अगर ओवरऑल डाया डी है तो कोर जो बनता है बीच में उसका जो हो जाता है डाया वो डी बाई एट, एक सेकेंड है, सब्जेक्ट देखिए यहाँ पर डी बाई फोर सही लिखा हुआ है। एक्चुअली वो क्या होता है इसमें कि डी बाई एट जो डिस्टेंस हमें बताई जाती है वो अगर इसी चीज़ को मैं यहाँ पर थोड़ा बड़ा करके बनाऊँ तो ये इसका सेंटर है और यहाँ से डी बाई एट डिस्टेंस पे हम इसेंट्रिक लोड लगा सकते हैं। तो ये डी बाई एट हो गया, इधर डी बाई एट हो गया और हर तरफ ये डी बाई एट हो गया, ठीक है। तो अगर हम ओवरऑल डाया देखें इसका, इस कर्न का, तो ये डी बाई फोर निकल के आता है, डी बाई एट इधर से और डी बाई एट इधर से, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। मैं थोड़ा कंफ्यूज हो गया था, मुझे लगा डी बाई एट होता है, पर वो एक तरफ का होता है, सेंटर से सरकमफ्रेंस तक का, कर्ण की सरकमफ्रेंस तक का। तो टोटल हम डाया देखेंगे तो डी बाई फोर हो जाएगा जब दोनों ऐड होंगे। चलिए ये हो जाएगा। वीडियो आपको ये शेयर करनी है अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स में, इससे मेरे काम को सपोर्ट मिलेगा। If the crushing stress in the material of a mild steel column is 3300 kilogram per centimeter square, Euler's formula for crippling load is applicable for slenderness ratio equal to or greater than. अब देखिए यूलर्स का जो स्ट्रेस का फॉर्मूला होता है वो होता है pi square E upon lambda square, और इसकी वैल्यू हमें 3300 दे रखी है यहाँ पर। अब ये जो बीच में साइन आ रहा है, वैसे तो बोला जा रहा है कि सिलेंडरनेस रेशियो इतने से ग्रेटर होना चाहिए या इक्वल होना चाहिए, तो ये साइन इसकी तरफ बड़ा नहीं आएगा क्योंकि ये डिनोमिनेटर में है। तो लैम्डा स्क्वायर जब बाद में इधर आएगा, जैसा आप देख सकते हैं इस स्टेप के बाद इस स्टेप में जब वो उधर जा रहा है तो अपने आप ही साइन सही हो जा रहे हैं कि लैम्डा की वैल्यू जो आएगी वो या तो इसके बराबर या इससे ग्रेटर होनी चाहिए, ठीक है। तो इसलिए ये साइन यहाँ पर इस तरह से लगाया गया है क्योंकि लैम्डा इसमें डिनोमिनेटर में है। अच्छा, ये फॉर्मूला होता है यहाँ पर, ठीक है। इस फॉर्मूले के हिसाब से हमें इसको सॉल्व करना है, लैम्डा निकालना है। ई दे नहीं रखा है पर वो एक कांस्टेंट होता है, two into ten raise to the power five newton per M M square होता है। उसको बदल देंगे के जी पर सेंटीमीटर स्क्वायर में, टेन टाइम्स हो जाता है तो सिक्स हो जाएगी पावर यहाँ पे। बाकी सॉल्व करेंगे, पूरा सॉल्व करके आ जाएगा फाइव नाइन एट वन, और लैम्डा स्क्वायर है तो फिर सॉल्व करके सेवेंटी सेवन आ जाएगा यहाँ पर, ठीक है। तो लैम्डा की जो वैल्यू है वो सेवेंटी सेवन पॉइंट थ्री फोर से ज़्यादा होनी चाहिए या उसके बराबर होनी चाहिए, तो उसके हिसाब से यहाँ पर ऑप्शन डी बिल्कुल सही हो जाना चाहिए, eighty. The axial load carrying capacity of a long column of given material, cross sectional area A and length L is governed by. तो क्या क्या किन किन चीज़ों पर डिपेंड करता है। अब देखिए हमने यहाँ पर देखा था कि जो लोड कैरिंग कैपेसिटी है वो यूलर्स के हिसाब से pi square E I upon L square पे हो रहा था। तो जो ई आई होता है वो क्या होता है, फ्लेक्सुरल रिजिडिटी होता है। तो एक तो फ्लेक्सुरल रिजिडिटी होगा और दूसरा सिलेंडरनेस रेशियो। तो बी और सी अलग-अलग नहीं होंगे, डी हो जाएगा जिसमें दोनों लिखे हुए हैं, ठीक है, ई आई और स्लेंडरनेस रेशियो पे भी डिपेंड करता है क्योंकि एल इफेक्टिव होता है ना वहाँ पर। A steel column pinned at, at both ends has a bulking load of 200 kilonewton. If the column is restrained against lateral movement at its mid height, its bulking load will be. Load दे रखा है और ऐसा बोला जा रहा है कि अगर इसको बीच में से इसको इसके मूवमेंट को रोक दिया जाए तो अब बल्किंग लोड क्या हो जाएगा इसका। तो ये कॉलम है जो लेफ्ट साइड में आपको दिख रहा है, इसका लोड 200 किलो न्यूटन है। राइट साइड में जो कॉलम है वो तब है जो सेकंड केस है, जब मिड पॉइंट पे इसको रिस्ट्रेन कर दिया है मूवमेंट के लिए, तो अब लोड क्या हो जाना चाहिए। तो कुछ नहीं है, बाकी चीज़ें तो सेम रह रही हैं पर इफेक्टिव लेंथ बदल जाएगी। पहला केस तो ऐसा है कि दोनों एंड हिंज्ड हैं और सेकंड केस में क्या हो रहा है कि आधी हो रही है वो लेंथ उसकी, कॉलम ही आधा हो जा रहा है वहाँ पे, ठीक है, तो इफेक्टिव लेंथ भी आधी हो जाएगी। केस तो वही रहेगा कॉलम का, पर लेंथ उसकी ठीक ठीक आधी हो रही है वहाँ पर, तो इफेक्टिव लेंथ भी उसकी ठीक आधी हो जानी चाहिए। एल इफेक्टिव की जगह हम एल बाई टू रखेंगे तो टू का स्क्वायर फोर बन जाएगा, यानी जैसे ही हम फर्स्ट केस से सेकंड केस में जाते हैं तो टू का स्क्वायर यानी फोर, यानी चार गुना उसकी स्ट्रेंथ बढ़ जाएगी कॉलम की रिस्ट्रेंट करने से। फोर इंटू पी ई हो जाएगा जो कि बन जाएगा एट हंड्रेड। ऑप्शन डी यहाँ पर सही हो जाएगा। Effective length of a column of length L fixed against rotation and translation at one end. तो एक एंड पे वो फिक्स्ड है रोटेशन और ट्रांसलेशन के लिए और दूसरे एंड पे दे नहीं रखा है तो दूसरा एंड फ्री मान के चलेंगे हम, दिया होता तो कुछ ना कुछ लिखा होता, तो इस केस में क्या होता है टू एल हो जाता है, ठीक है। क्वेश्चन वही है सिंपल सा, लेकिन थोड़ा सा वर्डिंग इसमें चेंज कर दी गई है। The ratio of theoretical critical buckling load for a column with fixed ends to that of another column with the same dimension and material but with pinned ends. तो जब एंड पिन कर दिए हैं तो क्या होगा, सिर्फ एल इफेक्टिव ही तो चेंज होगा। तो इसको हम ऐसे देख सकते हैं, फिक्स्ड वाला और हिंज्ड वाला, इनका रेशियो पूछा हुआ है और मैंने आपको बताया था क्योंकि इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है इसलिए हिंज्ड वाला इधर आएगा ऊपर, फिक्स्ड वाला इधर आएगा। हिंज्ड में सेम होती है इफेक्टिव लेंथ, हिंज और फिक्स्ड में आधी हो जाती है, ठीक है। एल स्क्वायर कैंसिल होगा, टू का स्क्वायर फोर ऊपर चला जाएगा, तो हम कह सकते हैं ये फोर टाइम्स हो जाएगा फिर। तो ऑप्शन यहाँ पर डी बिल्कुल सही हो जाएगा। रेशियो पूछा हुआ है ना <clears throat> लोड का। For a masonry dam of base width B at which location with respect to the center line should the resultant loading intersect the section to avoid tension in any horizontal section. अब यहाँ पर आपको रेक्टेंगल का केस दे रखा है क्योंकि मेजनरी डैम है उसका बेस जो है वो रेक्टेंगुलर फॉर्म में ही होता है, और जिस तरह से हमने सर्कल में देखा था डी बाई एट होती है पूरी रेंज उसकी, ठीक उसी तरह से सर्कल में भी एक कर्व बनता है बीच में, रोम्बस टाइप का बनता है वो, इसी के अंतर्गत जो है सेंट्रिक लोडिंग होनी चाहिए और इसमें होता है बी बाई थ्री और बी बाई थ्री।
ठीक है, तो <clears throat> इसमें स-, जैसे वहाँ पर ओवरऑल डी बाई एट आ जाता है, यहाँ पर बी बाई सिक्स आ जाता है। तो ऑप्शन बी यहाँ पर सही होगा कि विद इन बी बाई सिक्स ये होना चाहिए। The kern of a circular cross section of radius R is a concentric circular area with, with a radius of. तो अब रेडियस की फॉर्म में पूछा हुआ है, जैसे हमने वहाँ पे पढ़ा था क्या होता था, डी बाई एट होता था, तो डी की जगह हम टू आर रख देंगे और ये हो जाएगा आर बाई फोर। ठीक है, कैंसिल कर देंगे, तो आर बाई फोर या डी बाई एट बात एक ही है। ओवरऑल जो डाया था उसका वन एट्थ या ओवरऑल जो रेडियस है उसका one fourth. Slenderness ratio of a compressing member in the context of Rankine's formula is defined as. तो रैंकिन्स फार्मूला में वही स्लेंडरनेस रेशियो होता है जो हम इफेक्ट, यूलर्स फार्मूला में पढ़ते हैं। ठीक है, तो उसके लिए वही डेफिनेशन होनी चाहिए, same effective length over least radius of gyration. Option B यहाँ पर सही हो जाएगा। Which one of the following rules ascertains the maximum permissible eccentricity of loads on circular column so that stresses will always be compressive? So eccentric के अंदर आनी चाहिए, तो किस में बोला जा रहा है ये सर्कुलर में बोला जा रहा है। सर्कुलर में ये लगता है मिडिल फोर्थ रूल, जब ये डी बाई फोर आता है। ठीक है, ऑप्शन ए सही होगा। और अगर ये रेक्टेंगुलर का पूछता तो तब ये हो जाता मिडिल थर्ड रूल, क्योंकि वहाँ पे बी बाई थ्री हो जाता है। For a circular column having its ends hinged the slenderness ratio is 160, तो एल बाई डी का रेशियो पूछा हुआ है। अब देखिए slenderness ratio L over R होता है, स्लेंडरनेस रेशियो हमें 160 दे रखा है, एल की जगह हम एल ही रखेंगे क्योंकि बोथ एंड हिंज्ड हैं, और आर मिनिमम मैंने आपको बताया था डी बाई फोर आप डायरेक्ट याद कर सकते हैं सर्कुलर के केस में, फोर उधर चला जाएगा, लेकिन कैसे जाएगा 160 ओवर फोर रहेगा। आप सॉल्व कर सकते हैं इसे, तो एल बाई डी यहाँ पर निकल के आएगा 40, एल बाई डी का रेशियो पूछा हुआ है, 40 हो जाएगा। Euler's load for a column is 1000 kilo newton and crushing load is 1500 kilo newton. The Rankine's load बताना है, तो रैंकिन लोड का देखिए फॉर्मूला होता है वन अपॉन पी आर बराबर one upon P C plus one upon P E. P C और पी ई आपको दे रखे हैं, यानी क्रशिंग लोड और crippling load by Euler's formula, ये दोनों चीज़ें दे रखी हैं, इनको रखेंगे, इसको एलसीएम वगैरह लेके सॉल्व करेंगे तो पी आर निकल के आ जाएगा 600 kilo newton, option A. P E, P C और पी आर जो जो होते हैं वो लिखे हुए हैं, और उसके बाद पी आर बोला जा रहा है। देखिए अभी आपको जो फॉर्मूला बताया था क्या था वो पी आर था इधर, चलिए यहाँ क्या बताना, यहीं देख लीजिए इसको, ये फॉर्मूला था यहाँ पर, और इसमें <clears throat> हमें पी आर बोला जा रहा है डायरेक्टली, तो पहले हम एलसीएम वगैरह ले लेंगे इसमें, और ऊपर पी सी प्लस पी ई हो जाएगा, नीचे दोनों मल्टीप्लाई में आ जाएंगे, फिर हम इसको रेसिप्रोकल ले लेंगे क्योंकि हमें इसको पी आर बनाना है, तो क्या हो जाएगा ऊपर मल्टीप्लाई में आ जाएंगे, नीचे दोनों का सम आ जाएगा, तो ऑप्शन यहाँ पर सी बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, आप देख सकते हैं यहाँ पर। ऑल राइट, ये थे आपके 32 MCQ। वीडियो आपको शेयर करना है और कमेंट करके अपना फीडबैक देना है। वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच।